Hello everyone, welcome to Study Squad. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास एट्थ संस्कृत की बुक का चैप्टर फिफ्टीन, लास्ट चैप्टर है प्रहेलिका। इसके हम लोग हिंदी में समझेंगे इसको। तो पहेलियाँ जो है वो मनोरंजन का तो साधन रही ही हैं, तो ऐसी कुछ पहेलियाँ देखते हैं। तो इसमें हम लोगों को बोला गया है कि कस्तूरी जायते कस्मात को, तो कस्तूरी है वो किधर को जाती है, सॉरी कहाँ को जाती नहीं है, कस्तूरी कहाँ से उत्पन्न होती है। जायते का मतलब होता है उत्पन्न होती है। कस्तूरी किससे उत्पन्न होती है? मृग से। तो किससे होती है उत्पन्न? इसका जो आंसर है वो है मृग से। को हंति किरणाकुलम, कौन हाथियों के समूह को मार देता है? तो हाथी के बहुत सारे समूह को कौन मार देता है? तो इसका आंसर है लायन, है ना, सिंह है इसका आंसर। और की कुरियत कातरो युद्ध है, कमज़ोर व्यक्ति युद्ध में क्या करते हैं? तो कमज़ोर व्यक्ति जो हैं वो युद्ध में भाग जाते हैं, है ना। तो यही है इसका आंसर। तो इसका फर्स्ट वाले का आंसर मृगात है, सेकंड वाले का सिंह है और थर्ड वाले का पलायते। तो पलायते का मतलब होता है भाग जाते हैं। तो कस्तूर कस्तूरी जायते किस्मात, कस्तूरी किससे उत्पन्न होती है? तो इसका आंसर मृग से होती है, उससे, हिरन से। और कौन हाथियों के समूह को मार देता है? तो सिंह यानी कि शेर। और किम कुर्यात कातरो युद्ध, कौन युद्ध से भाग जाता है? तो कमज़ोर व्यक्ति युद्ध से क्या करता है? भाग जाता है। अब ये जो नेक्स्ट है इसका देख लेते हैं। तो नारियों में कौन सबसे अधिक शांत स्वभाव वाली हैं? तो नारियों में सबसे ज़्यादा शांत स्वभाव वाली कौन हैं? तो देखिए इसका उत्तर है सीता। सीता नारियों में सबसे ज़्यादा शांत स्वभाव वाली हैं। कौन सा राजा गुणों में सबसे उत्तम है? कौन सा राजा है तो गुण में सबसे उत्तम है? वो है राम। और फिर है कौन हमेशा वंदना करने योग्य है? किसकी हमेशा पूजा की जा सकती है? तो विद्या, विद्या, नॉलेज, नॉलेज हमेशा वंदना करने के योग्य है। नॉलेज की हमेशा वंदना करनी चाहिए। तो यही कही गई बात है, फिर भी मनुष्यों के द्वारा नहीं मानी जाती, अर्थात मनुष्य को जो है पता नहीं लगती है। तो मतलब ये बातें हैं जो कही जाती हैं, बट मनुष्य फिर भी इन सब चीज़ों को समझ नहीं पाता है। तो इनका देखिए मतलब देखिए इसका मतलब होता है नारियों में, और शांत का मतलब होता है शांत स्वभाव वाली, कुभूत का मतलब होता है कौन, गुणों में सर्वोत्तम, और ये होता है विद्या जो है वो वंदना करने योग्य है। और उत्तम ही कहा गया है कि इनको जानना मतलब बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, फिर भी हम लोग इनको अच्छे से जान नहीं पाते हैं। फिर ये है आ, इसका जो मतलब है वो ये निकलता है कि कृष्ण ने किसको मारा? तो कृष्ण ने कंस को मारा है, है ना। और शीतल धारा वाली गंगा को बहाने वाली जगह कौन सी है? कौन सी जगह है जहाँ से शीतल गंगा बहती है? तो भाई देखिए काशी से जो है शीतल गंगा बहती है।
पत्नी सहित बच्चों के पालन में कौन लगे होते हैं? तो पत्नी के संग तो बच्चों के पालन में कौन लगे होते हैं और खेती के काम में संगलित कौन रहता है? तो ये पत्नी के संग काम में तो वो रहते हैं ना पति। और खेती के काम कौन करता है? किसान करता है। और किस बलवान को दंड कष्ट नहीं देती? तो कंबल वाले व्यक्ति को, मतलब जो ठंड है किस व्यक्ति को कष्ट नहीं देती है, कौन से बलवान व्यक्ति को ठंड कष्ट नहीं देती है? तो वो तो भाई कौन है? कंबल। जिसके पास कंबल होता है उसको ठंड से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है। फिर आगे यहाँ पे है हमारे कि वृक्षों के ऊपर रहने वाला है और फिर भी पक्षियों का राजा गरुड़ नहीं है। और फिर यहाँ पे बोचा बोला गया है कि तीन आँखों वाला है तो भी हाथ में त्रिशूलधारी शिव नहीं है। फिर उसके बाद छाल रूपी वस्त्र को धारण करने वाला है, फिर भी तपस्वी साधक नहीं है। और जल को धारण करता है तो भी ना घड़ा है और ना ही बादल है। तो ये पूरी की पूरी पहेली एक ही पूरी बोली गई है कि ये क्या है। तो इसमें हमें पहेली में बोला गया है कि वृक्ष के ऊपर रहता है, वृक्ष के ऊपर रहता है और फिर भी पक्षियों का राजा गरुड़ नहीं है। वो तीन आँखों वाला है फिर भी वो त्रिशूलधारी शिव नहीं है। छाल जैसे उसके वस्त्र हैं फिर भी वो कोई तपस्वी साधक नहीं है। और जल को धारण करता है, उसमें जल भरा होता है, फिर भी वो कोई घड़ा नहीं है। तो क्या है? नारियल है ना, घड़ा नहीं है, पानी है, उसके ऊपर जटाएं हैं, पेड़ के ऊपर रहता है, क्या है? नारियल है। तो अब यह आगे हमें इसमें बताते हैं कि भोजन के अंत में क्या पिया जाना चाहिए। तो भोजन के अंत में क्या पिया जाना चाहिए? तो मट्ठा ना, छाछ पिया जाना चाहिए। निश्चित रूप से जयंत किसका पुत्र है? तो भोजन के अंत में छाछ पिया जाना चाहिए, मट्ठा पिया जाना चाहिए। और जयंत किसका पुत्र है? निश्चित रूप से इंद्र का पुत्र है। भगवान विष्णु का स्थान स्वर्ग कैसा कहा गया है? और तो मोक्ष है ना। और दुर्लभ कठिनाई से प्राप्त होने योग्य क्या है? मोक्ष है। दुर्लभ कठिनाई से बहुत ही मुश्किल से जो है मोक्ष इंसान को मिल पाता है। तो इसमें क्या क्या लिखा गया है कि भोजन के अंत में क्या पीना चाहिए, तो इसका मतलब है छाछ। और फिर इस फिर आगे पूछा गया है कि इंद्र का पुत्र कौन है, तो जयंत इंद्र का पुत्र है। फिर पूछा गया है कि विष्णु का स्थान यानी विष्णु लोक कैसे आ, कहा गया है, तो उत्तर दुर्लभ, मतलब उत्तर इसका है दुर्लभ। विष्णु का जो इंद्रलोक सॉरी विष्णु का जो लोक है, जहाँ विष्णु लोक, उसको कैसा कहा गया है? दुर्लभ, मतलब उसको मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो ये हमारे हो गए सारे के सारे इसके क्वेश्चंस। तो सारे क्वेश्चंस क्या मतलब इसका पूरा चैप्टर का explanation हो गया है। Thank you.